चलिए, नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ये शिक्षा विद सौरभ यूट्यूब चैनल पर। देखिए, ये एकदम नॉर्मल सी चीज़ें हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो शुरू करेंगे। एक्चुअली ऑफलाइन में व्यवस्था हो नहीं पा रही थी तो समय कम होने की वजह से ऑनलाइन व्यवस्था देनी पड़ रही है। बाकी चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, देखेंगे यहाँ से एक क्वेश्चन बनने की संभावना होती है जिस पे बताऊंगा कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको आपको अपने कॉपी में इम्पोर्टेंट लिख लेना है या सिर्फ उन्हीं चीज़ों को आप लिखेंगे जो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, मैं संबंधित चीज़ों को भी बताते चलूँगा, लिखते चलिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए, ये जो मैंने ये पोथा लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि जितने भी देश लिखे हुए हैं ना, जितने भी देश आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे अगर मैं यहाँ पे कनाडा लिखा हुआ हूँ, यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका लिखा है, यहाँ पे ब्रिटेन लिखा है, यहाँ पे अमेरिका लिखा हुआ है, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया लिखा हुआ है, यहाँ पे आयरलैंड, यहाँ पे फ्रांस लिखा हुआ है, यहाँ पे जापान, यहाँ पे जर्मनी और यहाँ पे रूस। इसका मतलब है कि इन देशों में जाके वहाँ के संविधान को पढ़ा गया, वहाँ की प्रक्रिया को समझा गया और उसके बाद जो यहाँ की प्रारूप समिति थी, जो जिसको संविधान बनाने का काम सौंपा गया था, उन्होंने उनके संविधान से बहुत सारी चीज़ों को लिया। लेने का कारण ये था कि अगर हम खुद इन चीज़ों को लिखते तो बहुत ऐसे मुद्दे होते जिनको हम समझ नहीं पाते, तो वहाँ से लेने पे ये समझ में आ गया कि जो चीज़ें हमारे काम की हैं हमने वहाँ से ले लिया है। ठीक है, जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, आदमी देख के सीखता है, तो वही चीज़ है। तो हम लोगों ने अपने संविधान में ये सारी चीज़ें, मतलब जितने भी देश यहाँ पे लिख रहे हैं, इन देशों से उधार लिया हुआ है। जा जा के भैया दे दो हमें, थोड़ा दे दो, तुम ये दे दो, तुम वो दे दो, ऐसे मांग मांग के अपना संविधान बना। बनाने के बाद इतना मोटा संविधान बना हुआ है। अब जब इतना मोटा बन गया है तो जो यहाँ के वकील वर्ग होता है उनकी मज़ा हो गई है। तो कहा जाता है कि जो भारतीय संविधान है ये वकीलों का स्वर्ग है। ठीक है, बाकी समझ लीजिएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं, बहुत ज़्यादा समय नहीं लेंगे। देखिए, बस आपको ध्यान रखना है इन चीज़ों का कि याद होना चाहिए। आप जितना बेहतरीन तरीके से याद कर लेंगे उतना ही बढ़िया होगा। ठीक है, चलिए आइए सुनिए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि जापान से लिया गया है, क्या लिया गया जापान से? विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया का मतलब हो गया कि जो नियम कानून या अधिनियम बनाए गए हैं उसके द्वारा जो भी चीज़ें होनी चाहिए वही होंगी, उसको बियॉन्ड जाके, उससे बाहर जाके आप कोई भी काम नहीं करेंगे। तो ये लिया गया है जापान से। अगला है जर्मनी से। जर्मनी से लिया गया है आपातकालीन उपबंध, मतलब कभी ऐसी कंडीशन आ जाए, ऐसी परिस्थिति आ जाए कि देश में आपातकाल लगाना पड़े। आपातकाल का मतलब सीधे तरीके से समझेंगे कि राष्ट्रपति शासन।
ठीक है, मतलब सामान्यतः अब पूरी व्यवस्था सैनिक के हाथों में आ जाए, अगर ऐसी कंडीशन उत्पन्न होती है तो क्या क्या प्रोसेस अपनाया जाएगा, मार्शल लॉ कब लगाया जाएगा, वो जितना भी सब कुछ है वो कहाँ से लिया गया है, जर्मनी से। तो आपको याद रखना है जर्मनी से क्या लिया गया है, आपातकालीन उपबंध लिया गया है। ठीक है, आगे है रूस। रूस से लिया गया है Mool Kartavya और एक लिया गया है प्रस्तावना में न्यायिक आदर्श। तो आपको रूस वाला जो ये याद रखना है कि Mool Kartavya, ठीक है, रूस पे ज़्यादातर ध्यान किसे देना है, Mool Kartavya. Mool Kartavya का मतलब ये समझेंगे, जैसे संविधान में भारतीय नागरिकों को ये दिया गया मूल अधिकार दिए गए कि भाई अगर आप भारत के नागरिक हैं ये अधिकार आपको प्राप्त है, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, कोई उसमें किसी प्रकार का कोई रोक टोक नहीं है। वैसे ही इक्यावन क में, अनुच्छेद इक्यावन क में जाएंगे तो वहाँ मिलेगा Mool Kartavya. Mool Kartavya मतलब अगर भारतीय नागरिक आप हैं तो आप भारत के नागरिक होने के कारण आपका कुछ कर्तव्य बनता है, जो इस समय ग्यारह है वर्तमान में। पहले तो जब एकदम नया नया संविधान बना था तो उसमें था ही नहीं, मतलब जीरो मूल कर्तव्य थे। बाद में बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था, उसमें दस जोड़े गए। फिर अभी जल्द फिलहाल दो हज़ार दो में किया गया छियासवां संविधान संशोधन, तो उसमें अब अब जो हो गए हैं ग्यारह हो गए हैं। ठीक है, अगर ऐसे पूछे कि Mool Kartavya इस समय कितने हैं तो ग्यारह है, मैं बताऊंगा बाद में, परेशान मत होइएगा। तो रूस से लिया गया है Mool Kartavya, इसको आईएमपी बनाएंगे। आईएमपी का मतलब इंपॉर्टेंट बनाएंगे क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए ठीक है, अब आगे आइएगा फ्रांस। फ्रांस से गणतंत्रात्मक व्यवस्था, स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत लिया गया है। जैसे आप जब उद्देशिका पढ़ते हैं, उद्देशिका मतलब प्रस्तावना पढ़ते हैं, तो उसमें ये सारी चीज़ें मिलती हैं। गणतंत्रात्मक का मतलब क्या होता है, अब गणतंत्र, अब कहेंगे मतलब छब्बीस जनवरी क्यों मनाते हैं, तो वही छब्बीस जनवरी वाला कॉन्सेप्ट आप समझेंगे तो समझ जाएंगे। दूसरा है स्वतंत्रता, आप स्वतंत्र कैसे रहेंगे, अपने आप को फ्री कैसे रहेंगे, ये सारी चीज़ें हैं। समानता कि भेदभाव ना हो, एवं बंधुत्व, भाईचारे की भावना, इस तरीके का निर्माण करने के लिए हम लोगों ने फ्रांस से लिया गया। ठीक है, याद कर लेंगे तो ठीक है, बढ़िया है। अगला है आयरलैंड। देखिए आयरलैंड से ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि वहाँ से लिया गया है क्या, डीपीएसपी, Niti nirdeshak tatva. क्या नाम है, डीपीएसपी को हिंदी में क्या कहते हैं, Niti nirdeshak tatva. और बहुत बार पूछा गया है, इसलिए इसे क्या बनाएंगे आप, आईएमपी बनाएंगे, आईएमपी। ठीक है, अगला है राष्ट्रपति के निर्वाचन पद्धति, मतलब जो भारत का एक राष्ट्रपति होगा और वो जो राष्ट्रपति होगा उनको निर्वाचित कैसे किया जाएगा, ये सारी चीज़ों कहाँ से ली गई हैं, आयरलैंड से। तो ध्यान रखेंगे इसको भी, राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति कैसे चुना जाएंगे, कौन-कौन उसमें वोट दे सकता है, मतलब सभी लोग वोट दे सकते हैं कि कुछ लोग नहीं दे सकते हैं, और जो भी वोट देंगे वो उन, उनके वोट का मूल्य कितना होगा, ये सारी चीज़ें की जो प्रक्रिया है राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति कि उनको कैसे स-, मतलब प्रत्यक्ष जाके वोट दिया जाएगा या और कोई प्रक्रिया है कि प्रेफरेंस रूप से दिया जाएगा, मतलब जिसको बोलते हैं एकल संक्रमणी मत के द्वारा चुना जाएगा, ये सारे जो प्रोसेस हैं वो कहाँ से लिए गए हैं, आयरलैंड से। तो आयरलैंड से क्या, डीपीएसपी और राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति।
अगला है Rajyasabha Mein sadasyon का निर्वाचन। ठीक, लोकसभा में सदस्य होते हैं, Rajyasabha में सदस्य होते हैं। लोकसभा में किस तरीके से डायरेक्ट चुने जाते हैं, जबकि Rajyasabha में वो डायरेक्ट नहीं चुने जाते हैं। तो Rajyasabha में जो सदस्य चुने जाएंगे वो किस माध्यम से चुने जाएंगे, किस प्रक्रिया से चुने जाएंगे, वो लिया गया है आयरलैंड से। तो ध्यान रखेंगे, इसमें दो चीज़ों को आईएमपी बनाएंगे आप, पहला बनाएंगे डीपीएसपी, दूसरा बनाएंगे राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति आयरलैंड से लिया गया है। ठीक है, आइए बात करते हैं। देखिए ऑस्ट्रेलिया से लिया गया समवर्ती सूची, और इस समवर्ती सूची को आईएमपी बनाएंगे। समवर्ती सूची का मतलब होता है कि ऐसी सूची जिसमें कानून बनाने का अधिकार केंद्र को भी है और राज्य को भी हो, मतलब केंद्र भी उस पर नियम कानून बना सकती है और राज्य भी नियम कानून बनाएगी। तो समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से। याद करेंगे, आईएमपी बनाएंगे। बाकी ठीक है, व्यापार वाणिज्य एवं समागम की स्वतंत्रता संबंधी प्रावधान। अच्छा, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक भी कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से। इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। तो ऑस्ट्रेलिया से दूसरा आईएमपी क्या बनाएंगे? आईएमपी, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, मतलब दोनों संसद के दोनों सदनों का मतलब Rajyasabha लोकसभा को जो संयुक्त बैठक कराई जाती है। मतलब जैसे एक कोई घर है, ये मान लीजिए घर है, इसमें दो भाई हैं, एक भाई ए हैं और एक भाई बी हैं। मान लीजिए दोनों में अच्छी खासी पट रही है, लेकिन किसी वजह से खटपट हो जाती है, तो तो इनको फिर आपस में बुला के कैसे बातचीत की जाएगी कि नहीं भैया एक ही में रहो, अलग ना हो, घर का खर्चा कैसे चलेगा, अच्छा आप कितना खर्चा देंगे, आप क्या करेंगे, ये सारी जो एक तरीके से प्रोसेस होते हैं वो लिए गए हैं ऑस्ट्रेलिया से। मतलब एक घर के दो मेंबरों के एक जगह बुला के मीटिंग करना, वो हो गया संसद के दोनों सदनों को संयुक्त रूप से बैठक, मतलब लोकसभा और Rajyasabha को एक जगह बुला के बैठक करना कि किसी, अब एक जगह बुलाने का मतलब होगा कोई कोई अच्छा काम होगा तब नहीं, तभी ना, या कोई बहुत बुरा काम हो गया होगा, तो ये ठीक है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। ठीक है, ये नॉर्मल चीज़ें हैं, यहाँ क्या क्या जरूरी है वो बता दी। आइए यहाँ पे चलते हैं। कनाडा से क्या लिया गया? कनाडा से लिया गया है सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, मतलब जो यहाँ की केंद्र व्यवस्था होगी वो सशक्त होगी। सशक्त मतलब कड़ाई से लागू किया जाना चाहिए, मतलब केंद्र का जो भी नियम कानून होगा वो थोड़ा तीखा होगा। ठीक है, मतलब केंद्र का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का। ठीक है, अगली बात यह है शक्तियों का वितरण। देखिए शक्तियों का वितरण का मतलब ये समझिएगा कि जो कितनी शक्तियां राज्य को प्राप्त हैं और कितनी शक्तियां केंद्र को प्राप्त हैं। ठीक है, तो कितनी शक्ति राज्य को देनी है, कितनी शक्ति केंद्र को देनी है, ये कहाँ से लिया गया है? कनाडा से लिया गया। तो शक्तियों का वितरण इसे बना लेंगे आईएमपी। ठीक है, और राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होगी कि उन्हें मनोनीत किया जाएगा, चुना जाएगा, एक राज्यपाल कितनों का होगा, मतलब ये जो भी प्रोसेस है राज्यपाल से संबंधित जो भी प्रोसेस है वो कहाँ से लिया गया है? कनाडा से। तो राज्यपाल की नियुक्ति को भी आईएमपी बनाएंगे आप। देखिए सब नहीं याद करना है, सब याद करके क्या करेंगे, विद्वान तो बनना नहीं है ना, <laughs> इतना विद्वान बन जाना कि एग्जाम में क्वेश्चन आए कर पाए, बात खत्म हो जाती है।
तो उच्चतम न्यायालय का परामर्श न्याय निर्णय और संघात्मक विशेषताएं। अब देखिए उच्चतम न्यायालय न्यायालय का परामर्श न्याय निर्णय का मतलब होता है, कभी कभी कुछ सिचुएशन में क्या होता है, राष्ट्रपति महोदय को या राज्यपाल को ये अधिकार होता है कि कोई ऐसी समस्या आ जाए जिसमें लगे नहीं हमें थोड़ा बातचीत सर्वोच्च न्यायालय से लेनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट से, कि कहीं ऐसा ना हो कोई गड़बड़ हो जाए, कोई ले वो थोड़ा सा हो गया था, ठीक है। मतलब उच्चतम न्यायालय का परामर्श न्याय निर्णय का मतलब होता है कभी कभी ऐसा हो जाता है कि कोई ऐसा मुद्दा हो जो थोड़ा संवेदनशील हो, जिस पे राष्ट्रपति महोदय या राज्यपाल महोदय खुद निर्णय ना कर पाए, तो वो चाह, चाहते हैं कि नहीं ऐसा करो कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को बुलाओ, उन, उनके जो मुख्य न्यायाधीश है या उनके जो वरिष्ठ न्यायाधीश हैं उनसे हम बात करेंगे कि आखिर इस पर क्या निर्णय दिया जाए। उस तरीके के बातचीत करने का जो प्रोसेस बनाया गया है वो कनाडा से लिया गया। और संघात्मक विशेषताओं के बारे में जो केंद्र की विशेषताएं होंगी उनसे तो ठीक है, याद करेंगे तो भी ठीक है, नहीं याद करेंगे तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखिए दक्षिण अफ्रीका पे आइए, दक्षिण अफ्रीका से लिया गया संविधान संशोधन की प्रक्रिया, इसे आईएमपी बनाएंगे, संविधान संशोधन की प्रक्रिया। और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। देखिए यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है कि राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, जबकि अगर आप जाएंगे आयरलैंड पे तो यहाँ सदस्यों का निर्वाचन, राज्यसभा में, राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। थोड़ा सा कंफ्यूजन एकदम नहीं होना है, ध्यान से पढ़ेंगे तो समझ में आएगा, नहीं तो फिर कांड हो जाएगा। यहाँ कहना है कि राज्यसभा में कोई सदस्य राज्यसभा में जाना जाता है तो उसका निर्वाचन किस तरीके से किया जाएगा राज्यसभा में, और जो राज्यसभा में पहुंच गया है उसका निर्वाचन कैसे करना है अगले के लिए, वो चीज़। तो राज्यसभा का अगर पूछेगा तो दक्षिण अफ्रीका, और राज्यसभा में पूछेगा तो आयरलैंड, ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाकी नीचे वाला प्रोसेस हमें बहुत ज़्यादा याद नहीं करना है, ऊपर वाला याद करना है कि दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है संविधान संशोधन की प्रक्रिया, ठीक है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से। आइए ब्रिटेन पे चलते हैं। देखिए यहाँ से काफ़ी चीज़ें पूछी जाती हैं। क्या लिया गया है? विधि का शासन। विधि का मतलब हो गया कि नियम कानून, अधिनियम के द्वारा जो शासन किया जाता है वो होता है विधि का मतलब होता है कानून ही होता है। तो ब्रिटेन से लिया गया है विधि का कानून। अब ब्रिटेन से क्यों, ये देखो ये सब हमारे यहाँ राज करके गए थे अंग्रेज, जो जिनको हम गोरे बोलते हैं, वो हमारे यहाँ राज करके गए थे। तो नियम कानून तो वही शुरू किए थे ना कि भाई सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट लाना, फिर अट्ठारह सौ तेरह का लाना, उन्नीस सौ पैंतीस का, ताम जाम जितना ड्रामा किए थे यही किए थे। तो ये ड्रामा तो किए थे, उसके साथ साथ तो वहाँ से हम लोगों ने विधि का शासन लिया कि नियम कानून कैसे बनाने, कैसे उसको लगाना है, जो भी करना है वो वहाँ से लिया। संसदीय शासन प्रणाली कि संसद बनाने के बाद जो शासन किया जाएगा वो किस आधार पर किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, वो चीज़। अब इसमें ब्रिटेन से याद क्या करना है, एकल नागरिकता, आईएमपी। अब एकल नागरिकता का मतलब ये समझिएगा, कि कोई भी व्यक्ति है भारत का नागरिक है तो वो सिर्फ भारत का नागरिक है, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे देश हैं वो कहते हैं कि ठीक है भाई हमारे यहाँ रह रहे हो, हमारे यहाँ नागरिकता लो, कहीं और जाके रह रहे हो तो वहाँ की नागरिकता ले लो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ प्रोसेस ये है कि तुम अगर किसी अन्य देश की नागरिकता ले रहे हो तो भैया हमें छोड़ दो। मतलब ये समझ रहे हैं, मान लीजिए सोना बाबू हैं <laughs> तो हमें क्या होता है कि अगर आप एक लोग से बात कर रहे हैं ना तो सिर्फ एक लोगों से बात करिए, दूसरे से बात किए तो अगर पहले वाले को पता चल गया तो वो आपको छोड़ के चला जाएगा। तो वैसे ही समझेंगे कि एकल नागरिकता, एकल नागरिकता का मतलब है कि एक समय में एक ही देश पे आप रहेंगे, मतलब एक समय में आपके पास एक ही लोग होने चाहिए बातचीत करने के लिए, ठीक है, ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो एकल नागरिकता कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है, तो ध्यान रखेंगे, इसको आईएमपी बना लेंगे एकल नागरिकता को। द्विसदनीय व्यवस्था, द्विसदनीय का मतलब हो गया कि एक राज्यसभा और एक लोकसभा, ये द्विसदन होते हैं ना, वो उस वो व्यवस्था कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई। विधि निर्माण की प्रक्रिया, मतलब जो कानून बनाना है, नियम बनाना है, वो किस प्रोसेस से बनेंगे कि पहले राज्यसभा से शुरू होंगे कि लोकसभा से शुरू होंगे, फिर इसमें से इसमें फ्रंट जो भी जाएंगे, ठीक है, तो वो प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से। अच्छा, एक चीज़ और ली गई है, सर्वाधिक मत के आधार पे जीत का निर्णय अगर करना है, ये प्रोसेस कहाँ से लिया गया था? ब्रिटेन को। भाई जो सबसे ज़्यादा वोट पाएगा वही तो जीतेगा। अगर सर्वाधिक वोट पा रहा है और जीत, जीतने का जो निर्णय लिया गया है वो कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से, ठीक है, क्लियर है। चलिए, अरे इसमें क्लियर क्या करना है यार, रटना है। अब हम बस इतना बता रहे हैं कि क्या क्या रटना क्या छोड़ देना है, सीधी सी बात है। देखिए, विधायिका में अध्ययन की भूमिका और संसदीय विशेषाधिकार, याद है, ठीक है, छोड़ दीजिए। चलिए, अमेरिका, अमेरिका से पहुंचिए प्रस्तावना के शब्द। देखिए, प्रस्तावना के शब्द हमारा शुरू होता है, हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व समाजवादी पथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए फलाना ढमका, ठीक है, ये लाइन है। अब इस लाइन का जो प्रस्तावना के शब्द लिए गए हैं भारत के, हम भारत के लोग, we the people of India, ये कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका के, ठीक है, तो याद रखेंगे। अगला है मूल अधिकार। देखिए, दो तीन चीज एकदम ध्यान से भेजा में बैठा लीजिए, अपने खोपड़ा में बैठा लीजिए। मूल अधिकार, ठीक है, मूल अधिकार जो भारत सरकार हमें देती है। हमारा भारत सरकार का मतलब क्या हो गया? भारत सरकार या तो राज्य सरकार का ये या केंद्र सरकार का ये, कुल मिला के भारत की सरकार जो अपने नागरिकों को अधिकार देती है कि आप अगर कहीं पूजा करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप कोई धर्म मानते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप को ये अधिकार है कि आप कहीं आ जा सकते हैं, घूम सकते हैं, मतलब कोई विद्यालय खोल सकते हैं। ये जो अधिकार है कि आपका कोई शोषण नहीं कर सकता है, आपको कोई बेच नहीं सकता है, आपको कोई खरीद नहीं सकता है, आप कोई सम्मान पा रहे हैं तो आपको कोई रोक, मतलब ये जितने भी अधिकार दिए गए हैं बताएंगे भाग तीन में आपको। तो वो जो मूल अधिकार दिए गए हैं वो अमेरिका से लिए गए हैं और इसको बनाएंगे आईएमपी आप, ठीक है। अगर पूछेगा मूल अधिकार यहाँ से और मूल कर्तव्य रूस से, दोनों याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, स्वतंत्र न्यायपालिका। स्वतंत्र न्यायपालिका का मतलब ये होता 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 है भैया कि जो हमारी न्यायपालिका है, न्यायपालिका का मतलब चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे हाई कोर्ट हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, कोई भी जितनी भी कोर्ट होती हैं सब वो अपने आप में स्वतंत्र होंगी होंगी, उस पर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं होगा, ठीक है। उन्हें जो भी आप बताओगे कि हाँ ये हमको मारे थे, ये हमको पीटे थे, तो दोनों को सुनने के बाद वो प्रोसेस सुनाएंगे, तो उसमें किसी प्रकार कोई दबाव नहीं होगा, चाहे आप सत्ता में हों चाहे सत्ता में ना हो। तो इसलिए उसे स्वतंत्र छोड़ा गया। अगर देखो बात है कि अगर इसे स्वतंत्र नहीं छोड़ेंगे ना तो जो पार्टी सत्ता में रहेगी वो दुरुपयोग करना शुरू कर देगी, ये आप जानते हैं। तो इसलिए इसको स्वतंत्र रखा गया है कि भाई अपने हिसाब से जो आपको सही लगता है, जैसे सही लगता है, आप सही निर्णय बस होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गई स्वतंत्र न्यायपालिका अमेरिका से। न्यायिक पुनर्विलोकन, कभी कभी क्या होता है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट अधिकार होता है कि उसने कोई निर्णय सुनाया है, वो अपने निर्णय का वापस लेके दूसरा निर्णय सुना सकती है, समझ रहे हैं। जैसे ये समझ लीजिए घर की मम्मी है, घर की मम्मी को ये अधिकार होता है कि एक बार आपको ये बोल लें कि नहीं आज खाना नहीं खाओगे तुम, लेकिन बाद में समझ खाना नहीं खाएगा बाबू तो पतला हो जाएगा, दुबला हो जाएगा, तामझाम हो जाएगा, तो बाद में अच्छा चलो ठीक है आओ खाना खा लो। तो वैसे ही ये समझ लीजिएगा न्यायिक पुनर्विलोकन है कि अगर किसी वजह से उन्हें लग जाता है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट या जितने भी कोर्ट है उनको लगता है कि निर्णय जो हुआ गलत हुआ, तो वो ऐसा कर सकती है। ये पावर सिर्फ सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट के पास ही होती है, बाकी किसी के पास। अच्छा, अगला है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को पद से हटाने की प्रक्रिया। मान लीजिए कोई ऐसी न्यायाधीश जो मनमानी करने लगे हैं, तो इंसान नहीं, कुछ खुरापात दिमाग में घुस गई, बोले अब तो हम राजा हो गए हैं, जिसको चाहेंगे। जैसे मान लीजिए पड़ोसी का केस आ गया उनके पास, ओ ये पड़ोसी है बढ़िया से, मतलब बिना गलती है कि कुछ सुना दिए, उल्टा सीधा सुना देंगे तो उन्हें मिलेगी, कोई कुछ कर सकता नहीं है। तो ऐसे लिए कि मान लीजिए वो ऐसा कुछ काम कर देते हैं, गलत कर देते हैं, या फिर मतलब कोई भी प्रोसेस वो अमानवीय कोई घटना कर देते हैं, तो उस प्रकार से उन्हें पद से हटाने की जो प्रक्रिया ली गई है वो अमेरिका से ली गई है। राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ की बात बता रहा है कि राष्ट्रपति महोदय जो भारत के प्रथम नागरिक कहे जाते हैं, मान लीजिए उनसे कोई अनजाने जाने में कोई गलती हो जाती है या वो अपने पद की गरिमा बनाने में असफल हैं, मतलब या तो वो यहाँ की नागरिकता छोड़ें, मतलब कुछ भी ऐसा करें जिनसे यहाँ की व्यवस्था थोड़ी गड़बड़ हो जाए, तो उन्हें पद से हटाने के लिए एक प्रक्रिया अपनाई जाती है। अनुच्छेद इकसठ में लिखा गया है राष्ट्रपति पर महाअभियोग। इसी राष्ट्रपति के महाअभियोग से ही राष्ट्रपति को पद से हटाया जा सकता है, बाकी और कोई प्रक्रिया तो होती नहीं है। अगला है लोक जनहित याचिका, पीआईएल कैसे आप दर्ज करेंगे, क्या उस प्रोसेस होता है, वो अमेरिका से लिया गया है। अगला है देखिए न्यायिक पुनरावलोकन प्रणाली, देखिए यहाँ पर भी है और न्यायिक पुनरावलोकन यहाँ पर भी है, दोनों एक ही चीज़ सेम जैसी है, तो परेशान होने के। अगला अगला उपराष्ट्रपति का पद, ये कहाँ से लिया गया है, अमेरिका से लिया गया। तो इतना पोथा बताने के बाद आपको ये समझ में आया होगा कि क्या रटना है और क्या छोड़ना है। सब नहीं रटना है, सब पागल हो जाएंगे आप, रट के क्या करेंगे, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा ना, जो आएगा मैंने बता दिया है। एक बार जल्दी जल्दी रिपीट करते हैं। और हाँ, शेयर सब्सक्राइब कमेंट जितना सब करना हो करके जाइएगा, ऐसे छोड़ के मत जाइएगा। जो जितने ऑफलाइन पढ़ते हैं वो ज़रूर करके जाएंगे, और थोड़ा सा कोशिश करिएगा लोगों तक पहुंचाने की, क्योंकि आराम से बहुत छोटे छोटे वीडियो जाएंगे, मस्त से पढ़ाई करिएगा, ठीक है। चलिए ये ये यहीं पे कंप्लीट होता है, और आगे आप लोगों को, आप लोगों का एग्जाम है तो कंप्लीट करवा देंगे, परेशान मत होइएगा, ठीक है, सिर्फ आप लोगों के लिए। बाकी आप लोगों का काम है इसको शेयर सब्सक्राइब जो भी करना करते रहिएगा। चलिए मिलेंगे अगले वाले क्लास में, तब तक के लिए सबको जय हिंद।